बिहार की राजधानी पटना समेत राज्य के कई हिस्सों में आज तेज हवा के साथ झमाझम बारिश हुई। बारिश काफी तेज हो रही है। आईएमडी के मुताबिक इस दौरान विशेष रूप से दक्षिण मध्य और दक्षिण पश्चिम बिहार में मेघ गर्जन और ठनका गिरने की भी आशंका है, इसलिए इन इलाकों में लोगों को सतर्क रहने की जरूरत है। साइक्लोनिक सर्कुलेशन के प्रवेश करने और बंगाल की खाड़ी से आ रही नमी की वजह से मौसम में बदलाव हुआ है। जानकारों का कहना है कि इसका असर 14 जनवरी तक रह सकता है। 12 जनवरी यानी आज पटना समेत बिहार के ज्यादातर हिस्सों में कहीं हल्की तो कहीं मध्यम स्तर की बारिश हो रही है। पटना में सुबह 8:20 से ही मध्यम बारिश हो रही है। इसके अलावा सीतामढ़ी, वैशाली, लखीसराय और बेगूसराय समेत कई इलाकों में गरज के साथ अगले 1 से 2 घंटों में बारिश की संभावना है। मौसम विभाग ने 1-2 जगहों पर ओला गिरने को लेकर भी अलर्ट जारी किया है। मंगलवार को पटना के अलावा बिहार के अधिकतर हिस्सों में बादल छाए रहे। मौसम साफ नहीं होने से न्यूनतम पारा बढ़ गया, जबकि अधिकतम पारा में गिरावट दर्ज की गई। कोल्ड डे तो नहीं रहा, पर कोल्ड डे की तरह हालात बने रहे। मौसम वैज्ञानिकों के अनुसार 15 जनवरी को मौसम साफ होने की संभावना है। उसके बाद कनकनी भी बढ़ेगी। मंगलवार को नवादा, औरंगाबाद, भभुआ, डेहरी, मोतिहारी, दाऊदनगर, कैमूर आदि में बारिश हुई। सबसे अधिक बारिश औरंगाबाद में 7.2 मिलीमीटर दर्ज की गई। आईएमडी के मुताबिक इस दौरान विशेष रूप से दक्षिण मध्य और दक्षिण पश्चिम बिहार में मेघ गर्जन और ठनका गिरने की भी आशंका है, इसलिए इन इलाकों के लोगों को सतर्क रहने की जरूरत है। आईएमडी के बुलेटिन के मुताबिक प्रदेश की दक्षिण हिस्से में बंगाल की खाड़ी और अरब सागर से आने वाली हवाएं मिल रही हैं। इससे इलाके में 1-2 दिन मौसम में उथल-पुथल हो सकते हैं। दूसरी तरफ प्रदेश के दक्षिणी हिस्से से एक ट्रफ लाइन भी गुजर रही है। दरअसल इन कारणों से प्रदेश में सक्रिय पश्चिमी विक्षोभ कुछ कमजोर हुआ है और इसी वजह से अब राज्य में झमाझम बारिश देखने को मिल रही है। पटना में भी आज सुबह 8:20 से लगातार बारिश हो रही है और अगले 2 दिन तक इसी तरीके के मौसम बने रहने की संभावना जताई जा रही है।